आज हम पढ़ेंगे सर्वनाम, पाठ तीन, सर्वनाम। जैसा कि आप सब जानते हैं, सर्वनाम शब्द कौन से होते हैं? जो शब्द संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाते हैं, वे सर्वनाम शब्द होते हैं। सर्वनाम शब्द यानी वह, मैं, तू, तुम, कौन आदि। तो अब हम देखेंगे सर्वनाम शब्द। अब हम पढ़ेंगे तत्। तत् यानी वह। जैसा कि आपको मैंने पहले भी बताया था, संस्कृत में तीन वचन होते हैं, एक वचन, द्विवचन और बहुवचन। लिंग भी तीन होते हैं, पुल्लिंग, स्त्रीलिंग और नपुंसकलिंग। तो पुल्लिंग पुल्लिंग में तत् का क्या बन जाता है? से। से यानी वह। वह क्योंकि पुल्लिंग है तो वह लड़का, वह आदमी, कुछ भी हो सकता है। तौ वे दोनों बालक, ते वे सब बालक। स्त्रीलिंग सा, वह बालिका, ते वे दोनों बालिकाएं, ता वे सब बालिकाएं। और तीसरा होता है हमारा नपुंसकलिंग। तत् वह, नॉन लिविंग कोई भी चीज हो सकती है, वह पुस्तक भी हो सकता है, वह कमल भी हो सकता है। ते वे दोनों पुस्तकें, तानी वे सब पुस्तकें। अब हम देखेंगे एतत्। एतत् यानी यह। पुल्लिंग में एषः यह, यह बालक, यह आदमी। एतौ ये दोनों, एते ये सब। स्त्रीलिंग में एषा यह, यह महिला, यह अध्यापिका, यह कली। एते ये दोनों, एताः ये सब। नपुंसकलिंग में एतत्, एतत् यानी यह, एते ये दोनों, एतानी ये सब। अगला है हमारा किम। किम यानी क्या और कौन। पुल्लिंग और स्त्रीलिंग होगा तो कौन और नपुंसकलिंग होगा तो किम। तो पुल्लिंग कै, कौन यानी वह कौन, वह कौ वे कौन दोनों, के कौन सब। स्त्रीलिंग में का कौन, कौन स्त्री, के कौन दोनों, कहा कौन सब। नपुंसकलिंग किम। किम मीन क्या, क्या, के क्या दोनों, कानी क्या सब।
हम एक बार फिर से इनका अभ्यास करेंगे। स तौ ते, सा ते ता, तत् ते तानी। और एतत् में क्या होएगा? एष एतौ एते, एषा एते एतः, एतत् एते एतानि। और किम में कै कौ के, का के कहा, किम के कानी। फिर से देखेंगे। स तौ ते, सा ते तः, तत् ते तानि। एष एतौ एते, एषा एते एतः, एतत् एते एतानि। कै कौ के, का के कहा, किम के कानी। अब हम देखेंगे इदम। इदम मीन भी क्या होता है? यह। अयम यह, इमौ ये दोनों, इमे ये सब। स्त्रीलिंग में इयम यह, इमे ये दोनों, इमहा ये सब। नपुंसकलिंग इदम यह, इमे ये दोनों, इमानी ये सब। अब हम देखेंगे अस्मद। अस्मद मीन होता है मैं। मैं पुल्लिंग भी हो सकता है, मैं स्त्रीलिंग भी हो सकता है और मैं नपुंसकलिंग भी हो सकता है। अहम मैं, आवाम हम दोनों, वयम हम सब। अब हम देखेंगे युष्मद। युष्मद यानी तुम। तुम भी तीनों लिंगों में प्रयोग होता है। त्वम तुम, युवाम तुम दोनों, यूयम तुम सब। अब हम देखेंगे इदम। अयम इमौ इमे, इयम इमे इमः, इदम इमे इमानी। और अस्मद में अहम आवाम वयम, युष्मद में त्वम युवाम यूयम। एक बार फिर से देखेंगे। अयम इमौ इमे, इयम इमे इमः, इदम इमे इमानी। अहम आवाम वयम, त्वम युवाम यूयम। अब हम देखेंगे प्रश्न एक, एष एषा एतत्। इनमें से सही शब्द का प्रयोग करते हुए रिक्त स्थानों को भरिए। एष है पुल्लिंग के लिए प्रयोग किया जाता है, एषा स्त्रीलिंग के लिए, एतत् नपुंसकलिंग के लिए। डैश वर्तिका, वर्तिका स्त्रीलिंग है इसलिए एषा। डैश कमलम, कमल नपुंसकलिंग है इसलिए एतत्। डैश सैनिक है, सैनिक पुल्लिंग है इसलिए एष है। डैश शिक्षक है, शिक्षक पुल्लिंग है इसलिए एष है। पिपीलिका स्त्रीलिंग है इसलिए एषा। डैश पत्रम, पत्रम नपुंसकलिंग है इसलिए एतत्। अब स सा तत् सेम, स में स पुल्लिंग के लिए, सा स्त्रीलिंग के लिए और तत् स्त्रीलिंग नपुंसकलिंग के लिए।
डैश अजा, सा अजा, डैश मृग है, स मृग, डैश फलम, तत् फलम, डैश अश्व है स अश्व है, डैश चटका, सा चटका, डैश पुष्पम, तत् पुष्पम। अब हम देखेंगे प्रश्न तीन, अयम इयम इदम। अयम पुल्लिंग, इयम स्त्रीलिंग, इदम नपुंसकलिंग। डैश का क्या है अयम का क्या है। डैश माला, इयम माला। डैश शिष्या, इयम शिष्या। डैश विमानम, इदम विमानम। डैश फलम, इदम फलम। डैश बक है अयम बक है। सही शब्द चुनकर राइट का निशान लगाना है। पचतः के, नृत्यति का, विकसंती कानी, रक्षतः कौ, खादंती कह, पतति कै। अब देखेंगे प्रश्न पांच, मिलान करना है। एषा स्त्रीलिंग है तो बालिका, इमौ मयूरौ, कै मृग है, के अश्वः, कानी पुस्तकानि, एतत् फलम।